Success Mantra. We shape future.
Hello everyone, welcome you all in today's The Hindu news analysis. अगर आपने आज का द हिंदू पढ़ा होगा तो खास नहीं है, एक ही टॉपिक है जो पढ़ने लायक है, एक टॉपिक ग्रीडफ्लेशन जो काफ़ी टाइम से न्यूज़ में भी, तो उतना तो कर ही सकते हो। वैसे आज मैंने उसका एनालिसिस करूँगा, उसका ग्रीडफ्लेशन का एग्जैक्टली वो टर्म क्या होता है, बट आपके एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है when it comes to the CLAT. But हाँ, AILET के लिए इंपॉर्टेंट है greedflation. They certainly ask such type of question कि ग्रीडफ्लेशन क्या मतलब होता है इकोनॉमिक्स के साइड से। CLAT भी पूछ सकता है, अगर मन हुआ तो ग्रीडफ्लेशन का डेफिनेशन पूछ देगा बस। और AILET, लेकिन there are high chances and probability कि AILET ऐसे क्वेश्चंस डालता है। बट आज के टॉपिक में कुछ ऐसी है जो ग्लोबल इश्यूज हैं, जो अननोटिस्ड गई काफ़ी टाइम से न्यूज़ में, उन्हें भी नहीं डाला। बट हाँ, इंडियन एक्सप्रेस ने कल डाला था वो टॉपिक, तो उसको भी देखेंगे हम एंड ट्राई करेंगे इनकलकेट करने का, ज़्यादा से ज़्यादा रिलेट कर पाए। लॉ से भी ये रिलेट करेगा topic, that's why I choose this topic today. ठीक है, पहला है India should refuse American NATO plus. ये तो एडिटोरियल ही है नेटो प्लस, इस पर मैंने कोई नोट्स नहीं दिया है। I will write my own notes, तो उसको ही देखना बस, ज़्यादा उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं। Next is deep sea mining क्या होती है, इससे रिलेटेड रेगुलेशंस है। What is Sagar Nidhi project, Indian Ocean Association के बारे में इसमें देखने की कोशिश करेंगे। तो ये कुछ तीन ऐसे टॉपिक्स हैं जो काफ़ी मल्टी डायमेंशनल हैं topics and one should be reading it, right. चलिए लेट्स स्टार्ट। पहला India should refuse America's NATO plus habit, ये एडिटोरियल आया है आज शक्ति प्रसाद श्री चंद, श्री चंदन का। तो ये देखने लायक एडिटोरियल है, काफ़ी अच्छा है। इसमें बस आप एक नाम याद रख सकते हैं यहाँ से, जूलियन स्मिथ, जो कि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूएस के नेटो में। जूलियन स्मिथ साहब का नाम याद रखना। चलो अब ये टॉपिक को <clears throat> कैसे कर सकते हैं हम, या अपने एग्जाम के लिए कैसे तैयार करना है हमें इसको तरीके से। ये देखो, आपने टॉपिक डालना है तो लिख जाता, आपने टॉपिक डालना है NATO, right, North Atlantic Treaty Organization, जो कि बना था 1948 में, जो आज भी कल चल रहा है। कॉपी के साइड में एक लाइन खींचना, यहाँ पर लिख लेना वॉर्सो। ये यूएसएसआर का था, ये बना था 1955 में और 1991 विद डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर ये खत्म हो गया। इतनी बातें आपको याद रखनी है। चलिए अब नेटो पे आ जाते हैं, कैसे कैसे नोट्स बना सकते हो इस टॉपिक से, ये देख लो। नेटो पे आ जाते हैं तो नेटो का अभी सेक्रेटरी जनरल ना तो याद ही रखना है, सेक्रेटरी जनरल जीन्स स्टोल्टेनबर्ग साहब है अभी, that is a dot, right, Jens Stoltenberg पूरा नाम है उनका। नेटो के अब 31 मेंबर्स हैं टोटल। रिसेंट मेंबर है नेटो का फिनलैंड। फिनलैंड की कैपिटल है हेलसिंकी।
फिनलैंड जो है वो ईयू का पार्ट है, यूरोपियन यूनियन और यूरो कंट्री का भी वो पार्ट है। इतनी बातें आपको याद रखनी है। अच्छा, टू ज्वाइन एक कंट्री है अभी करने वाली है, देयर आर चांसेस कि वो करे, विंग्स लगे नेटो के उसको भी, तो दैट इज़ द स्वीडन। बस उसमें टर्की थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है, कुरान से रिलेटेड इशू हो गया था, टर्की बहुत कर रहा है उसके बाद स्वीडन पे प्रॉब्लम है, बट देखो कब तक ये भी पार्ट बनता है नेटो, ठीक है। जूलियन स्मिथ साहब का नाम याद ही रहेगा आपको, तो नेटो में एटलीस्ट इतनी बातें याद रखनी है, राइट। अब देखो आ जाओ नेटो प्लस पे। नेटो प्लस, इसको बहुत लोग ना नेटो प्लस फाइव भी लिखते हैं। तो नेटो प्लस फाइव का मतलब ये हुआ, ये नेटो प्लस बना था 2019 में। इसका इंटेंशन ये था कि जो अपार्ट फ्रॉम जो नेटो में कौन से कंट्री, ज़्यादा यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, इसके अलावा जो कंट्रीज़ हैं उसमें भी मिलिट्री एक्सपेंशन किया जा सके। अभी कहानी क्या है, रिसेंटली जयशंकर साहब और भी यूएस के जो परमानेंट एनवॉय हैं जूलियन स्मिथ साहब, उनका भी नाम मैंने आपको दिखाया, उन्होंने ही कहा था कि भाई इंडिया को परमानेंटली ये नेटो प्लस फाइव का पार्ट बनना चाहिए, राइट, वो अच्छा रहेगा, सिक्योरिटी वगैरह से रिलेट करेगा तो बढ़िया रहेगा। बट जयशंकर साहब ने मना कर दिया कि we are not going to be a part of NATO plus five. NATO plus five में पांच कंट्रीज हैं basically, as the name itself suggest. अगर आप ध्यान से देखो, एक है ऑस्ट्रेलिया, दूसरा है जापान, तीसरा है इसराइल, चौथा है आपको साउथ कोरिया। तो ये चार ऐसे कंट्रीज हैं जो कि अब ये जो नेटो प्लस फाइव के जो कंट्रीज हैं ना, वो यूएस के एलाइज हैं, ठीक है, यूएस एलीज हैं Australia, Japan, Israel, South Korea, and there is one more country that I am missing here, just wait. If we talk about the NATO plus, तो इसमें ये जो चार, एक तो ये हो गया आपको Israel, South Korea, Japan, new, इसमें Australia, and the fifth one is in the Indian Ocean only, that is the Oceania region, is New Zealand. Australia और न्यूजीलैंड दोनों ओशियानिया कंट्री में है। न्यूजीलैंड की कैपिटल वेलिंगटन, ये सब कभी ज्योग्राफी पढ़ते हो तो उसमें पढ़ना ही होता है। जापान में अभी जी सेवन है तो आप वहाँ से भी इसको तैयार कर सकते हो। इसराइल का वेस्ट बैंक आप तैयार कर सकते हो, डेली डेली न्यूज़ में आता ही है, ठीक है। साउथ कोरिया भी है। ये सब यूएस के एलीज है ये पांचों। तो उनका कहना था कि इंडिया को भी इसका पार्ट बनना चाहिए, बट देखो अगर इंडिया इसके पार्ट बनता है तो कुछ पॉजिटिव भी है कुछ नेगेटिव भी है। पॉजिटिव फॉर्म में, पॉजिटिव अगर एस्पेक्ट्स बात करें नेटो प्लस फाइव का मेंबर होने का, तो आपका रीजनल सिक्योरिटी इंप्रूव होता है, पहली बात। दूसरी बात अगर कहें तो इसमें एक चीज़ है कि जितने भी एडवांस मिलिट्री इक्विपमेंट्स है वो आपको मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद है मिलिट्री एडवांसमेंट्स होती हैं, तो ऐसे पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं, but it comes with a negative thing कि अगर आप नेटो प्लस फाइव का पार्ट हो जाते हो तो it will trigger trigger Russia and China, ठीक है। इंडियन ओशन में रशिया चाइना को ट्रिगर करेगा। अब रशिया जो है वो इंडिया का काफ़ी पुराना फ्रेंड रहा है, ठीक है, और रशिया ने रीजनल सिक्योरिटी को भी हेल्प किया है डेवलप करने में, एंड वो चाइनाज के भी प्रॉब्लम्स को नॉर्मल किया है उसने टाइम टू टाइम, पहली बात। दूसरी, तो ये चाइना से जो हम रीजनल पॉलिसीज़ लेते हैं वो हम इंडिपेंडेंट नहीं कर पाएँगे नेटो प्लस फाइव होने के बाद। प्लस कहीं ना कहीं हम अपना डिफेंस और कहो कि एक सिक्योरिटी ऑटोनॉमी है उसको हम यूज़ कर देंगे, कहीं ना कहीं इंटरडिपेंडेंसी बढ़ जाएगी ना नेटो पे। तो दैट इज़ द थिंग। ये नाम आप यहाँ पे याद रखिएगा, ये पाँच कंट्रीज हैं, Australia, Japan, Israel, South Korea and New Zealand, right. I hope कि ये टॉपिक क्लियर होगा नेटो प्लस फाइव का। आगे बढ़ते वही बात है इसमें भी लिखी हुई है, एक बार प्लीज पढ़ना। डीप सी माइनिंग क्या होता है? देखो, international seabed authority Nauru करके एक कंट्री है, आइलैंड कंट्री है बेसिकली, ऑस्ट्रेलिया के पास ही है नाउरू। उसने आ, कुछ टाइम पहले 2021 में कहा था कि भाई इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी अगर कोई आगे स्टेप नहीं लेता है तो भाई हम अपना माइनिंग कंटिन्यू करेंगे, हम रिसोर्सेज लेंगे। आने वाले टाइम का जो एक फ्यूचर है वो है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स, जिसके लिए आपको लिथियम चाहिए होगा और अदर अदर मिनरल रिसोर्सेज चाहिए होंगे। रिसेंटली हम लोगों ने क्रिटिकल मिनरल्स भी पढ़ा था और इंडिया और यूएस का एक डील हुआ था मिनिमम मिनरल्स वाले ग्रुप में, इंडिया उसका पार्ट बना है, ठीक है। तो रेयर अर्थ मिनरल्स का पार्ट बना है, तो सी बेड माइनिंग से आप मिनरल्स एक्सट्रैक्ट करते हो, कंपनीज करते हो। तो नाउरू ने कहा कि हम करेंगे, तो इसके कारण जो वर्ल्ड ऑर्डर में एक प्रॉब्लम आया कि भाई अगर ये करने लग गया ऐसा और हर कंट्रीज करने लग गई तो प्रॉब्लम क्या होगा? प्रॉब्लम एक तरफा प्रॉब्लम नहीं है, सीबेड अथॉरिटी, सीबेड में तो प्रॉब्लम होगा ही, प्लस वोल्केनोज, अर्थक्वेक, ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स अराइज होंगे। डीप सी माइनिंग जैसी करोगे ना, प्लेट्स मूवमेंट होगा, ट्रेमर्स फील होंगे, सुनामीज निकल सकती है, तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। और कहीं ना कहीं अगर देखो तो एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है हमारा under water life, life below the water, वो कहाँ जाएगा? वो तो डिवेस्टेट कर जाएगा ना ये सीबेड माइनिंग से। तो Indian Indian international seabed authority ने कहीं ना कहीं कहा है कि हम रेगुलेट करेंगे। अब कब तक करते हैं, जल्दी करना होगा, नहीं तो फिर ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसी टाइप का एक चीज़ आया था United Nations High Seas Treaty March में, याद करो, ठीक है। अब इस सबको रेगुलेट करता है UNCLOS, United Nations Convention on Law of Seas, ठीक है। अनक्लॉज बोलता है कि ये जो आप ये 200 नॉटिकल माइल्स कॉन्टिनेंटल, फिर 350, अब ये इसके बाद जो भी area that is the seabed authority, ठीक है। अनक्लॉज इसको रेगुलेट करता है, डीप सी प्लेन्स है ये, यहाँ पर अपना कुछ भी किया जा सकता है, ये कॉमन मैन के यूज के लिए है, ठीक है, इसमें किसी का जुरिस्डिक्शन नहीं है। इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी ने कहा है कि हम वर्ल्ड ओशन फ्लोर को रेगुलेट करेंगे, also known as the area refers to the seabed and ocean floor and subsoil beyond the limits of national, किसी का जुरिस्डिक्शन नहीं है तो यहाँ पर आप कर सकते हैं।
अनक्लॉज करता है, देखता है इसको 1982 के बाद से अनक्लॉज ही देख रहा है। ISA International Seabed Authority start हुआ था 1982 में ही अनक्लॉज के थ्रू। 167 मेंबर्स हैं और पार्टीज अनक्लॉज डिजाइन ये ऐसे चलता है। इसका हेडक्वार्टर किंगस्टन जमैका में है। इंडिया और आईएसए की बात करें तो 2020 में India was re-elected to the member of ISA। अब इंडिया में ब्लू इकोनॉमी से हम रिलेट करेंगे। आईएसए ऑपरेशनल हुआ था 1996 में और 168 मेंबर्स है इंक्लूडिंग द यूरोपियन यूनियन। ये कुछ कुछ मिनरल्स हैं जो सीबेड मिनरल्स माने जाते हैं। फिर देखो तो ये मिनरल्स जो है ना आपको यहाँ मिलेगा, ये अफ्रीका वाला रीजन है, इंडियन ओशन वाला रीजन है और ये मिड अटलांटिक रिज वाला रीजन है। मिड अटलांटिक रिज बोले तो अगर आप मैप सर्कलेट सर्कल करोगे, मतलब मैप ऐसे घुमाओगे, गोल करोगे, तो ये नॉर्थ, अ, साउथ अमेरिका है, ये नॉर्थ अमेरिका है, ग्रीनलैंड डेनमार्क है और यहाँ पर कहीं अफ्रीका आ जाएगा आपका, ठीक है। ये जो रीजन है that is the mid Atlantic range, इसका भी एक पर्टिकुलर नाम है, यहीं पर सबसे ज़्यादा मिनरल्स मिलते हैं। आगे देखें तो यूएन का डिसीजन है कि deep sea mining and several countries भी इसमें इंसिस्ट करें। इवन माइक्रोसॉफ्ट, गूगल जैसी कंपनियां का भी कहना है कि नहीं, we need to stop it, या फिर हमें रेगुलेट करने की ज़रूरत है। क्यों? तो पॉलीमेटालिक मॉड्यूल्स निकालेंगे, कोबाल्ट वगैरह निकालेंगे, लिथियम निकालेंगे, तो इस सब की ज़रूरत पड़ेगी। अब पैसिफिक आइलैंड ऑफ नौरू इसने किया था ये लास्ट ईयर, फाइनलाइज करेंगे ये जुलाई तक। प्लस आगे देखें तो बस इतना काफ़ी है। नाउरू ये रहा आपको, ऑस्ट्रेलिया के जस्ट इधर ही है नाउरू, है ना, सामने दिख रहा होगा नाउरू, ये कुक आइलैंड है, याद रखना है। हो क्या रहा है अभी, ये जो रीजन है ना, यही है मिड ओशनिक रिज में Clarion Clipperton zone, Pacific Ocean between Hawaii and Mexico, Hawaii and Mexico के बीच में है ये मिड अटलांटिक रेंज की बात कर रहा है ये क्लैरियन क्लिपर्टन जोन, यही एक्सप्लोरेशन का जोन है सबसे ज़्यादा यहीं पर चीज़ें। और ये देखो यूएस, रशिया, ऑस्ट्रेलिया, इधर आपको क्लैरियन फ्रैक्चर जोन है या क्लैरियन फ्रैक्चर जोन और इसके बीच में है। तो ये वाला रीजन है जहाँ पर मिनरल्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। और इधर नाउरू भी है ना, तो नाउरू भी इसलिए इधर ही अपना। इंडिया की बात करें तो इंडिया ने भी काफ़ी कुछ किया है, एन आई यू है, N I, N I O two है, आई एन एम टी है, प्लस फिशरी माइनिंग इनसे रिलेटेड काम किया है। और इंडिया की बात करें तो इंडिया को करने की ज़रूरत भी है, स्टेप लेने की ज़रूरत है, क्योंकि इंडिया का अगर कोस्टल बाउंड्रीज देखा जाए तो पचहत्तर सौ किलोमीटर का टोटल कोस्टल बाउंड्रीज है इंडिया का, ठीक है। और अगर हम बात करें कि economic zone, exclusive economic zone 2.2 million square, तो we need to work it, work on it. Now I recommend you कि एक बार इंडियन एक्सप्रेस का ये कल का ही आर्टिकल है, फ्री आर्टिकल है, प्लीज़ सबको ही पढ़ना है इसको, ठीक है, it will help you a lot. S D Gs में देख लो तो fourteenth S D G life below water के बारे में बात करता है।
सागर निधि प्रोजेक्ट क्या है भाई? सागर निधि साइंटिस्ट जो है बांग्लादेश और मॉरिशस के, उन्होंने एम्बार्क किया है कि इंडिया का जो रिसर्च व्हीकल है, वेसल है सागर निधि, उसको पार्टिसिपेट करना ज्वाइंट ओशन एक्सपीडिशन में, ठीक है। न्यूज़ क्यों है? क्योंकि ये एक इवेंट हुआ था कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव, जिसमें बहुत इंडियन ओशन रीजन के नेशंस आए थे, काफ़ी सारे स्टेट्स हैं, देखेंगे। सागर निधि की बात करें तो ये ओशन रिसर्च व्हीकल है, 2007 में बिल्ड किया गया था, इटली मेड प्रोडक्ट है ये, Fincantieri Italy. It is the India's third research vessel after Sagar Purvi and Sagar Paschimi. Sagar Purvi, Sagar Paschimi और सागर निधि, ये तीन याद रखिए। आगे जाएं, फीचर्स 104 मीटर का है, ये कुछ इसके वेसल के फीचर्स हैं तो प्लीज़ इनको पढ़ लेना, स्टैटिक पार्ट है, इसमें जा सकता है। Rest is about the conclave की बात करें तो इंडियन ओशन रीजन के कंट्रीज आपको देखना जरूरी है। 23 मेंबर स्टेट्स हैं इसमें, 10 डायलॉग पार्टनर्स हैं, 997 में फॉर्म हुआ था, सेक्रेटरीट इसका मॉरिशस में है। <coughs> तभी देखो मॉरिशस और बांग्लादेश ने ही ऐसा किया। आईओआरए की बात करें तो इसमें जो कंट्रीज़ हैं, आपको नीचे मैंने यहाँ पे पूरा मैप डाला, ये तो कंट्रीज़ के नेम है जो जो कंट्रीज़ आसपास के हैं, प्लस अगर आप वैसे याद रखना चाहो तो ये मैप भी है, तो प्रॉब्लम होती है तो वो मैप के थ्रू देख सकते हैं। ये इंडियन ओशन रीजन की कंट्रीज़ है सारे चीज़ इसके अंदर आती हैं। ब्लू इकोनॉमी की बात करें तो सागरमाला प्रोजेक्ट इंडिया ने लॉन्च किया था, स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव है पोर्ट डेवलपमेंट से रिलेटेड। प्लस आगे भी बात करोगे तो नाविक एक अच्छा सैटेलाइट सिस्टम है जिससे इंडिया नेविगेट करता है। ब्लू इकोनॉमी पे भी इंडिया ने फोकस किया, blue economy fishery and related developments है। नीति आयोग के according blue economy can serve as a catalyst in realising vision to ten dollar trillion economy. India का एक ब्लू चक्रा इंडियाज नेशनल फ्लैग है, रिप्रेजेंट करता है ब्लू इकोनॉमी के पोटेंशियल को। तो कहीं ना कहीं ये इंडिया जो एक्ट कर रहा है रिगार्डिंग दिस वो भी है, और इसको आप लिंक कर सकते हो जो इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी है वहाँ से भी ब्लू और यहाँ प्लीज़ इन दोनों को साइमल्टेनियसली भी पढ़ सकते हो। What not to be missed में दिल्ली ऑर्डिनेंस बहुत बार कर चुके हैं। ग्रीडफ्लेशन, ग्रीडफ्लेशन बेसिकली एक टर्म दिया जा रहा है, इकोनॉमिस्ट बहुत अपोज भी कर रहे हैं। ग्रीडफ्लेशन होता बेसिकली क्या है कि जो कॉर्पोरेट ग्रीड्स होता है ना, जिस टाइम पे लग रहा है उनको कि पैसा बनाया जा सकता है, दे इंक्रीज द प्राइस, ठीक है, ऑफ द प्रोडक्ट। ऐसे अभी हो रहा है ये एयरलाइंस इंडस्ट्री में, कि एयरलाइंस इंडस्ट्री में आर्टिकल भी आया था उसमें सीट, सीट्स के ऊपर डिपेंड करता है, तो वो ग्रीडफ्लेशन काम कर रहे हैं, वो प्राइसेस बढ़ा, वो ग्रीडफ्लेशन है, ये चीज़ देखना। India Myanmar Thailand trilateral highway, ये मणिपुर है इसका answer. Which region of China has Muslim majority, तो शिनजियांग। एंड नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, तो विच सेक्शन, ये कल ही किया था हम लोगों ने, 69 A. Which country was the first in the world to adopt the bitcoin? El Salvador, Latin American country, ये कल ही पढ़ा था ज्योग्राफी के साथ ही। So these were the topics for today, and if you have any doubt you can mention in the comment section. Thank you, that's all from my side.